हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज हम हमारे इस नेट हाउस में खरबूजे की अगेती बुआई करने जा रहे हैं। खरबूजे की अगेती बुआई हम क्रॉप कवर की मदद से करने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने सारी तैयारियां कर ली है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अगेती खरबूजे की खेती के लिए क्या क्या तैयारी करनी होगी और किस तरह उसकी बुआई करनी होगी। साथ में जानेंगे हम कितना खाद डालेंगे और क्या डिस्टेंस पर उसकी बुआई करेंगे। ये सारी बातें आज के इस वीडियो में आपसे मैं साझा करूंगा। पूरी माहिती पाने के लिए कहीं जाइएगा नहीं, जुड़े रहिएगा मेरे साथ। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहला स्टेप हम फॉलो कर रहे हैं कि जो हमारे पुराने सीजन का क्रॉप है उसके जो भी बाकी अवशेष रह गए उसको हम निकाल के साफ कर रहे हैं ताकि हमारा मैदान साफ हो जाए। जिसके बाद हम इसमें खाद की आपूर्ति करेंगे और उसके बाद इसमें जुताई करेंगे। पर सबसे पहले हमें उसकी पहले पुराने पाक की सफाई कर लेनी पड़ेगी। तो ये हमारी सफाई चल रही है। दोस्तों, एक बार हमारा जब सारा कचरा निकल जाता है उसके बाद हमें इसमें खाद डालनी है और जुताई करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने खाद डाली हुई है। हमने प्रति मीटर रनिंग मीटर करीब डेढ़ से दो के जी गोबर की खाद डाली है। साथ में हम प्रति मीटर करीब सौ ग्राम जितनी नीम की खली भी डालने वाले हैं, जिसको हम जुताई के बाद डालेंगे। खाद डालने के बाद हमने यहाँ पे जुताई कर ली है एक बाजू की। इसी तरह हम दूसरी बाजू की भी जुताई कर लेंगे ताकि ज़मीन अच्छे से भुरभुरी हो जाए, हवादार हो जाए और हम जब भी नया क्रॉप लगाए वो अच्छी तरह उसकी जड़ें विकसित हो पाए। सो इस तरह हम पहले जुताई कर लेते हैं। दोस्तों, अब हम इस मिनी टिलर की मदद से इसकी जुताई कर रहे हैं, जिससे कि हमारी मिट्टी अच्छी तरह भुरभुरी हो जाए, जिसके बाद हम पाले चढ़ाएंगे। और आप देख सकते हैं ये पहला राउंड है, ये करीब चार इंच बैठ रहे हैं। जरूरत पड़ने पर हम दूसरा राउंड भी मारेंगे और मिट्टी को अच्छी तरह भुरभुरी बनाएंगे, जिससे हमारी जो खाद डाली हुई है वो भी अच्छी तरह मिक्स हो जाएगी और हमारी ज़मीन एकदम भुरभुरी और सॉफ्ट हो जाएगी। एक बार हमारी जुताई जब ख़त्म हो गई, इसके बाद हमने क्या किया, करीब दो से ढाई फुट चौड़े इस तरह के बेड बना लिए हैं और एक बेड में हमने एक ड्रिप छोड़ दी है। आप देख सकते हो ये बेड करीब ढाई फुट चौड़ा है और उस पर एक ड्रिप लाइन हमने लगाई है। साथ में हमने क्रॉप कवर लगाने के लिए भी तैयारी कर ली है, जिसमें एक साइड पर हमने ये जो पी वी सी की स्टिक्स आती है उसको लगा दिया है, जिसको हम कर्व बना के लगाएंगे और जिसके ऊपर क्रॉप कवर लगाएंगे। पर पहले हम बेड का काम कर लेते हैं। और आप देख सकते हो कि हमने नीम की खली वगैरह भी ऐड कर दिया है। तो इस तरह हमने ये ज़मीन को अभी तैयार कर लिया। अब ये बेड बुआई के लिए तैयार है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं बुआई के अंतर की।
हमने बेड टू बेड डिस्टेंस करीब चार फुट रखा है। आप देख सकते हो कि हमने हर चार फुट पर एक ड्रिप लगाई है और ड्रिप के दोनों बाजू हमने बेड को सेट किया है जो करीब दो से ढाई फुट का है। अभी ये जो हमारी ड्रिप लाइन है जिसमें हमारे जो ड्रिप टू ड्रिप होल है वो करीब सवा फुट पर है और हम सवा फुट की डिस्टेंस पर ये जो हमारी मस्कमेलन यानी कि खरबूजा है उसके बीज लगाने जा रहे हैं। इसके लिए हमने क्या किया है, हमने ड्रिप के आजू बाजू जिगजैग पैटर्न में बीज लगाने हैं, इसलिए हमने एक मेजरमेंट आधे इंच का ले लिया है, इसलिए हमने एक छः इंच का मेजरमेंट ले लिया है। तो हम क्या करेंगे, ये मेजरमेंट की मदद से हर ड्रिपर पर एक बीज लगा रहे हैं जो करीब ड्रिप से छः इंच दूर है। एक ड्रिप के लेफ्ट हैंड साइड डाबी बाईं ओर और एक दाईं ओर, इस तरह ये बीज लगा रहे हैं। लगाते समय हमें ये ध्यान रखना है, बीज हमें करीब आधे से पौना इंच अंदर डालना है, ज़्यादा अंदर नहीं डालना है। हम यदि बहुत अंदर उसको डाल देंगे तो उसको बाहर आने में तकलीफ होगी और ऊपर डालेंगे तो वो अपने कवर के साथ आ जाएगा बाहर, तो भी हमें तकलीफ होगी। इसलिए हमें बुआई में जो उसकी ऊंचाई है उसको अच्छे से मेंटेन करना है। तो एक अच्छी ऊंचाई रहेगी करीब आधे से पौने इंच के बीच में। इस तरह हम बुआई कर लेंगे। और आप देख सकते हो कि हमने क्रॉप कवर के लिए स्टिक्स भी लगा दी है। तो एक बार हमारी बुआई हो जाएगी, इसके बाद हम इसमें क्रॉप कवर लगा देंगे और एक महीने तक क्रॉप को इसके अंदर ही ग्रो करेंगे। तो दोस्तों अभी हमारे खरबूजे का बियारण हमने इस क्यारों में रख दिया है, यानी कि हमारी बुआई ख़त्म हो गई है। अब बारी है इसको प्रोटेक्शन देने की। प्रोटेक्शन के लिए हम इसमें क्रॉप कवर यूज़ करने वाले हैं। और क्रॉप कवर लगाने के लिए हमने क्या किया है, ये जो फाइबर की स्टिक्स है उसको लगा के रखा है। ये हमारा बेड करीब ढाई फुट चौड़ा है, हमने करीब तीन फुट पर ये स्टिक्स को लगाया हुआ है और स्टिक्स टू स्टिक हमने करीब आठ से दस फुट मेंटेन किया है। अब हम इसमें क्रॉप कवर फिट करने जा रहे हैं। उसके लिए सबसे पहले हम इसमें एक नीचे नाली बना देंगे इस तरह, जिसमें हम एंड को फिट कर पाए। ये मिट्टी हमें यहाँ से निकाल लेनी है। इसी तरह सामने की बाजू भी हम नाली बना लेंगे। दोस्तों एक बार ऐसी नाली बन गई हमारी, फिर हमें क्या करना होगा, ये जो हमारा क्रॉप कवर है उसको हम फिटिंग करेंगे। सो अब हम ये जो क्रॉप कवर है हमारा उसका एक एंड यहाँ फिट कर लेते हैं। इसके लिए हमें इसको दोनों बाजू इक्वल करना होगा। पकड़ समझ।
और इसको यहाँ पे लगा के इस पर मिट्टी डाल देंगे। ये जो हमने मिट्टी निकाली थी उसी से इसको फिट कर लेते हैं। इसी तरह हमें साइड वाला भी अच्छे से फिट करना होगा। इस तरह फिट होने के बाद हमें इसको स्प्रेड कर देना है और दूसरे वाले छोर पर भी इसी तरह इसको फिट करना है। इस तरह क्या होगा, हमारा जो जो भी क्रॉप जो उसके पत्ते आएंगे खरबूजे के, वो इसके अंदर रहेंगे क्रॉप कवर के अंदर, जिसमें से किसी भी तरह के इंसेक्ट्स आते जाते नहीं है। इससे हमारा शुरुआती अवस्था में हमारा जो पाक है वो कीटों से बचा रहेगा। एक बार इसकी फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी तब हमें इस क्रॉप कवर को खोल के उसकी पोलिनेशन करानी होगी और तब जाके उसमें फ्रूट और फल लगेंगे। पर अभी के लिए हम इसको इस तरह कवर कर लेते हैं। सो इस तरह हमें इसको बिछाते जाना है और हर स्टिक के पास उसको कुछ मिट्टी डाल के उसको ढक देना है। आप चाहे तो पत्थर भी रख सकते हैं या मिट्टी भी रख सकते हैं इस तरह। तो इस तरह हमें इसको पूरा कवर कर देना है। तो दोस्तों इस तरह हम हमारे खरबूजे के पाक को ठंडियों की सीजन में भी शुरू कर सकते हैं। इससे एक अंदर एटमॉस्फेयर बना रहेगा जिससे पौधे को उगने में सहायता होगी। इसके साथ शुरुआती दिनों में पौधा हमारा कीटकों से बचा रहेगा और हमें स्वस्थ पौधे इससे मिल सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको इस तरीके का अच्छा लगता है तो आप भी स्टिक और क्रॉप कवर के अरेंजमेंट करके अपने खरबूजे या तरबूज के पाक को अर्ली सीजन लेना शुरू कर सकते हैं। Happy growing.